लास्ट क्लास जो भी था हमारा, उसके अंदर हमने final account का फॉर्मेट देख लिया है। फॉर्मेट का मतलब ट्रेडिंग कैसे बनेगा, है ना, और प्रॉफिट एंड लॉस कैसे बनेगा और बैलेंस शीट। जो बच्चे एब्सेंट थे, जैसे आप विक्की एब्सेंट थे, तो लास्ट की सारी क्लासेस पढ़ी है यूट्यूब पे, बड़ा सिंपल है, ऐसा नहीं कि बहुत कॉम्प्लिकेटेड है, सिंपल है, वो देख सकते हो आप। और आज वाली क्लास जो है वो प्योरली एडजस्टमेंट पे है और ये आपके बुक का चैप्टर नंबर 11वीं क्लास का कौन सा है, चैप्टर नंबर 20 से रिलेटेड रहेगा, ठीक है ना। इसमें कुछ एडजस्टमेंट है। अब मेन सवाल आता है सर चैप्टर के नाम में ही सबसे टॉप पे लिखा हुआ है एडजस्टमेंट, तो ये एडजस्टमेंट का मतलब क्या है पहले तो हम वो समझेंगे, फिर इसको कैसे अप्लाई करना है और क्या क्या होगा वो समझेंगे। तो देखिए एडजस्टमेंट का मतलब बड़ा ही सिंपल है। आपको पता है कि हमारा जो अकाउंटिंग का प्रोसेस रहता है ना, सबसे पहले हम जर्नल करते हैं। वैसे नॉर्मली जर्नल के बाद अगले प्रोसेस पे जैसे जाते हैं तो क्या नाम आता है, लेजर नाम आता है। लेजर के अगले ट्रायल बैलेंस, यानी अब इसके बाद लास्ट में जो होता है ना उसे final account बोलते हैं। तो आप सभी बच्चों को ये बड़े अच्छे से पता है कि हमारा ट्रायल बैलेंस की मदद से ही हमारा क्या बन सकता है, final account. और हमें समझने वाला है कि ट्रायल बैलेंस क्या हमारा 100% एक्यूरेसी का बताता है क्या, नहीं बताता। वो ट्रायल बैलेंस कई बार हमारा मैच रहता है और उसके कई सारे रीजंस है। तो कई बार ट्रायल बैलेंस ना हमारा मैच हो जाता है और हमें कुछ चीज़ें हम भूल जाते हैं कंप्लीटली। तो जब कोई चीज़ें भूल जाते हैं ना, तो हमें final account जो बनाना है वो सारी बातों को ध्यान में रख के बनाना है कि जो ट्रायल बैलेंस के अंदर आइटम है वो सारी आइटम तो यहाँ हमें दिखाना ही दिखाना चाहिए, और साथ के साथ अगर कोई आइटम ट्रायल बैलेंस के अंदर डालना भूल गए हैं हम तो उसको भी यहाँ इनकॉर्पोरेट करना चाहिए। समझ में आ रही है बात? क्योंकि अगर हम ट्रायल बैलेंस की मदद से सिर्फ final account बना लेते हैं और हमें बाद में याद आता है कि ये आइटम भूल गए थे, उसे इग्नोर कर दे, तो हमारा जो प्रॉफिट एंड लॉस है वो तो गलत आएगा। एक कॉन्सेप्ट है ना ट्रू एंड फेयर व्यू, यानी हमारा profit and loss, final account, balance sheet, ये सब क्या शो करेगा, ये तो गलत हो गया भाई, क्योंकि इसमें सारी जानकारी हमने नहीं दी है। तो इसका मतलब जब हम final account बनाते हैं तो हमें दो बातों का ध्यान रखना है। ट्रायल बैलेंस की तो सारी जानकारी इसमें लिखेंगे ही लिखेंगे, साथ में अगर कोई आइटम भूल चूक हो गया है, कुछ चीजें हम भूल गए हैं, तो उसको भी रिकॉर्ड करना है नहीं करना, बिल्कुल करना है उसको भी रिकॉर्ड, है ना। तो मैं पहले एक छोटा सा एग्जाम्पल लूँ। तो एक ट्रायल बैलेंस आप सभी को पता है फॉर्मेट क्या है ट्रायल बैलेंस का, ट्रायल बैलेंस आप सबने देखा है कि सर ट्रायल बैलेंस में एक डेबिट होता है और एक क्रेडिट होता है, ऊपर ट्रायल बैलेंस लिखते हैं। और ट्रायल बैलेंस की खासियत यही है कि ये दोनों साइड बराबर हो जाता है। अब जो बातें हम भूल जाते हैं ना, तो एग्जामिनर क्या करता है कि आपको इसके नीचे पॉइंट बना के लिख देता है 1 2 3, जैसे कि closing stock. अगर मैं यहाँ closing stock लिखता हूं ना, मान लेते हैं 5000, तो इसका मतलब हम ट्रायल बैलेंस में डालना भूल गए हैं। तो इसे कहां लिखा हमने? ट्रायल बैलेंस के बाहर। ये एग्जामिनर आपको दे रहा है। तो ये बातें इसके अंदर इनकॉर्पोरेटेड नहीं है, that's why वो नीचे दे रहा है। जैसे मैंने बोला आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस 4000 रुपए, ठीक है ना, तो वो बाहर देता है। तो मैं एक चीज बताना चाहता हूं, जो ट्रायल बैलेंस से बाहर जानकारी है ना, इसी को पता है हम क्या बोलते हैं? एडजस्टमेंट। इसको क्या बोलते हैं हम? एडजस्टमेंट। समझ में आई बात आपको? और ट्रायल बैलेंस के अंदर अंदर जो जानकारी है उसको कुछ भी नहीं बोलेंगे, सिंपल सी जानकारी है वो। अब एडजस्टमेंट जब है तो एडजस्टमेंट की हमें दो एंट्री करनी चाहिए, एक तो डेबिट और एक क्रेडिट। तो हमारा जो चैप्टर final account है ना, इस final account में जो एडजस्टमेंट का पॉइंट आने वाला है उसके अंदर हम क्या ख्याल रखेंगे, दो बातों पे मेनली फोकस रखेंगे कि जो एडजस्टमेंट दे रखा है उसे कहां डेबिट किया जाए और कहां क्रेडिट किया जाए, यही सिखाने वाला हूं मैं। बाकी आपको final account इस बैलेंस को कहां कहां ट्रांसफर करना है ये लास्ट क्लास में हम सीख चुके हैं, है ना। कि बताओ एसेट्स का मतलब बिल्डिंग कहाँ जाएगा सर, एसेट्स में जाएगा, परचेज कहाँ जाएगा, ट्रेडिंग में जाएगा, वो सब सीख चुके हैं। अब हमें सीखना है एडजस्टमेंट। तो इसलिए आपकी किताब में, आपके बुक में चैप्टर नंबर 20 है, और इस चैप्टर नंबर 20 जो टीएस ग्रेवाल का बुक है उसमें किस नाम से है, एडजस्टमेंट के नाम से है, ठीक है। तो इसमें कितने इस तरीके से गलतियां हैं जो भूल जाते हैं, हमें सीखना होगा। जितना होगा हम सीखेंगे, जो भी 15-20 एडजस्टमेंट हो सकते हैं वो सब सीखेंगे एक एक करके, ठीक है ना। तो आज जो हम सीखेंगे एडजस्टमेंट इस वीडियो के अंदर और इस क्लास के अंदर, तो सभी बच्चों को बता दूं मैं 3 एडजस्टमेंट सिखाने वाला हूं आज, ठीक है ना। सबसे पहले मैं बात करूंगा, सबसे नंबर वन इधर से स्टार्ट कर लेते हैं। नंबर वन बात करेंगे हम closing stock की। Closing stock. अब closing stock आपको अगर मैंने अभी दो चीजें दिखाया था, दो जगह आपको जानकारी हो सकती है closing stock की। सिंपल सी बात करें, या तो आपको इसकी जानकारी दिया जा सकता है, पता है कहां पे, या तो दिया जा सकता है ट्रायल बैलेंस में। ट्रायल बैलेंस को मैं शॉर्टकट में लिख रहा हूं टीबी चलेगा, अगर मैं टीबी लिख दूं तो किसी को दिक्कत नहीं है, समझ में आ जाएगा ना टीबी का मतलब तो ट्रायल बैलेंस। तो closing stock या तो हो सकता है ट्रायल बैलेंस के अंदर, अगर अंदर लिखा है तो क्या कोई गलती, कोई भूल चूक है क्या? नहीं है। और या हो सकता है आपका एडजस्टमेंट में, या हो सकता है आपका एडजस्टमेंट में। तो आप मुझे बताइए, अगर एडजस्टमेंट में हुआ, समझ रहे हैं बात को, अगर एडजस्टमेंट में हुआ तो फिर इसका एडजस्टमेंट का मतलब क्या है कि हम भूल चुके हैं। तो ये दिखेगा कहां हमें? ट्रायल बैलेंस के बाहर। तो एडजस्टमेंट वाले को दो जगह दिखाना पड़ेगा, लेकिन ट्रायल बैलेंस वाले में तो कोई गलती नहीं है, तो इसकी एक एंट्री करेंगे। अगर closing stock ट्रायल बैलेंस के अंदर गिवन हुआ तो हम कहां दिखाएंगे? Only balance sheet. कहां दिखाएंगे? बैलेंस शीट के एसेट में दिखाएंगे, क्योंकि closing stock तो एसेट होता है भाई हमारा, है ना। लेकिन अगर एडजस्टमेंट में हुआ तो कितनी एंट्री करनी चाहिए? दो करनी चाहिए। तब चला जाएगा ट्रेडिंग अकाउंट में। ट्रेडिंग अकाउंट के पता है किस साइड जाता है, याद है आपको? क्रेडिट साइड, जिसे हम बाय साइड भी बोलते हैं, है ना। और दूसरी एंट्री चली जाएगी इसकी बैलेंस शीट। बीएस का मतलब पता ही क्या है यहां पे? बैलेंस शीट, ठीक है। बैलेंस शीट के कहां पे? एसेट्स में चला जाएगा। बैलेंस शीट में कभी डेबिट क्रेडिट नहीं होता, ध्यान रखना, बैलेंस शीट के एसेट साइड में चला जाएगा। तो पहले देखिए यहां तक आपको बात समझ में आई क्या? यहां तक बात समझ में आया आपको कि एडजस्टमेंट में होगा तो हम दो जगह दिखाते हैं, एक जाएगा हमारा कहां, बताओ मेरे साथ, बोलो, ट्रेडिंग अकाउंट के क्रेडिट साइड, और एक जाएगा बैलेंस शीट के एसेट साइड। लेकिन ट्रायल बैलेंस में हुआ तो एक ही एंट्री सिर्फ बैलेंस शीट के एसेट्स में। इस पे एग्जामिनर एक थोड़ा सा ट्रिकी पॉइंट्स देता है और एक पॉइंट डाल देता है इसमें एग्जामिनर। क्या पॉइंट डालता है, जैसे मैं लिख रहा हूं, नोट में लिख रहा हूं मैं। कई बार एग्जामिनर क्या करता है, आपको इस closing stock की दो वैल्यू दिखाएगा। दो वैल्यू कौन कौन सी हो सकती है पता है आपको? मार्केट वैल्यू या उसे रियलाइजेबल वैल्यू भी बोलते हो, और एक कॉस्ट प्राइस। तो when market value, इसको कौन सा प्राइस बोलेंगे?
हाँ, ये मार्केट में
रियलाइजेबल प्राइस, रियलाइजेबल वैल्यू या प्राइस क्या गिवन होगा? When market price या रियलाइजेबल प्राइस एंड, दोनों की बात कर रहा हूं, कॉस्ट प्राइस Both are given, both are, जब दोनों बातें गिवन हो, कौन कौन सी बातें, मार्केट प्राइस भी और रियलाइजेबल प्राइस, तो ऐसे सिचुएशन में हमें पता है क्या लेना होगा, then हम कंसीडर करेंगे कौन सा प्राइस पता है, whichever is, then we will be taken whichever is lower, है ना। एग्जाम्पल दे दो सर एक, बिल्कुल एग्जाम्पल देते हैं। मान लो मैंने क्लोजिंग मार्केट प्राइस बताया 6000 और मैंने कॉस्ट प्राइस सीपी बताया आपको 3000, तो हमारा कौन सा वैल्यू लिखना चाहिए हमें, सीपी 3000। सेम अगर मैं बोलूं मार्केट प्राइस है मेरा 6000 और सीपी मेरा है यहां पे 7000, तो कौन सा प्राइस आंसर आएगा, 6000 आएगा।
6000।
यानी यहां पे मार्केट प्राइस और कॉस्ट प्राइस मैटर नहीं करता, मैटर क्या करता है, दोनों में से जो कम होगा। ये कौन से कानून में लिखा है सर, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 2 में, AS2 हमें ये सारी बातों की जानकारी देता है। और साथ के साथ हमें ये भी ध्यान रखना है कि अगर जैसे गुड्स यूज था, ड्राइंग था, तो उसमें कौन सा लेते थे, सिर्फ कॉस्ट प्राइस लेते थे, और closing stock में क्या लेंगे, which ever is lower लेंगे। ठीक है, ये था एडजस्टमेंट नंबर 1। ऐसे ही एडजस्टमेंट नंबर 2 देखते हैं अब हम। एडजस्टमेंट नंबर 2 ये है हमारा prepaid एक्सपेंस से रिलेटेड, इसका एक और नाम है अनएक्सपायर्ड। सर और कोई भी नाम है? बिल्कुल, कई बार ऐसा होता है कि वो बोल देता है related to next year, related to next year, next month, next session, कुछ भी बोले तो इसका मतलब क्या है, वेरी वेरी सिंपल कि ये भाई इस महीने का तो है ही नहीं, ये कब से है, अगली बार का है, तो इसका मतलब क्या हो गया, प्रीपेड। तो अगर आपको प्रीपेड गिवन हो तो सर इसका क्या ट्रीटमेंट होगा, हम क्या सीख रहे हैं पहले बताओ फटाफट से, एडजस्टमेंट। तो मैं दोनों बातें लेके चलता हूं कि हो सकता है कि आपको ये कहां गिवन हो पता है,
Trial balance.
Trial balance में हो सकता है कहां गिवन हो, Trial balance, और दूसरा पॉसिबिलिटी है कि ये कहां गिवन हो, एडजस्टमेंट में, है ना, एडजस्टमेंट में।
Adjust.
तो आप मुझे बताइए कि अगर ट्रायल बैलेंस में गिवन है तो कितनी जगह दिखाएंगे इसे हम? एक ही जगह दिखाएंगे, क्योंकि इसमें कोई गलती नहीं है भाई साहब। लेकिन अगर एडजस्टमेंट में है तो कितनी जगह दिखाएंगे? दो जगह। तो अगर ट्रायल बैलेंस में गिवन है तो एक जगह दिखाएंगे और ये जाएगा ओनली ए बैलेंस शीट, क्योंकि prepaid expense अगर मैं आपसे पूछता हूं तो आपका जवाब क्या आता है? सर ये तो एसेट्स होता है। तो कहां जाएगा? ओनली इन बैलेंस शीट के एसेट साइड। समझे बात? लेकिन एडजस्टमेंट में है तो अगेन मैं बोलूंगा इसको कितनी जगह दिखाना पड़ सकता है हमें? दो जगह दिखाना पड़ सकता है, है ना। अब दो जगह कहां दिखाना पड़ेगा? एक तो ये हो जाएगा लेस फ्रॉम, लेस होगा, लेस का मतलब माइनस, लेस फ्रॉम या तो ट्रेडिंग अकाउंट में कर दो, मैं शॉर्ट फॉर्म यूज कर रहा हूं, समझ में आ जाएगा ट्रेडिंग अकाउंट, या फिर आप माइनस कर दो कहां से? प्रॉफिट एंड लॉस से। सर ऐसा क्यों बोला कि ट्रेडिंग, अब ये किसी खर्चे के ऊपर हो सकता है, मान लो वेजेस के ऊपर प्रीपेड हुआ तब तो ट्रेडिंग में आएगा वो, है ना, क्योंकि वेजेस किसका पार्ट है? फैक्ट्री और ट्रेडिंग का पार्ट है। लेकिन अगर हुआ वो सैलरी का तो वो कहां आ जाएगा? P&L में। तो या तो लेस हो जाएगा ट्रेडिंग में और लिखना चाहिए मुझे, या फिर माइनस होगा P&L में। ये सब्जेक्ट या ये किस पे डिपेंड करेगा? सब्जेक्ट टू किस पे डिपेंड होगा? एक्सपेंस, कि वो खर्चा कहां से रिलेटेड है। समझ में आ रही है बात आपको? तो या तो ट्रेडिंग में हो सकता है या फिर P&L में से हो सकता है। एक एंट्री हो गया। आप मुझे एक बात बताना, ट्रेडिंग या P&L हम किस में से माइनस करेंगे? खर्चे में से करेंगे, ठीक है ना। ट्रेडिंग सब्जेक्ट टू एक्सपेंस का मतलब एक्सपेंस में से। तो आप बताइए ये डेबिट हो रहा है एक तरीके से या क्रेडिट हो रहा है? दिमाग लगा के बताइए। मैंने खर्चे में से माइनस किया है तो सोचिए कि इसे मैंने डेबिट किया माइनस करने के जब मैंने माइनस किया तो ये डेबिट हो गया या क्रेडिट हुआ है? ये क्रेडिट हुआ है, क्योंकि डेबिट वाले आइटम में से माइनस करने का मतलब क्या होता है? क्रेडिट। और एडजस्टमेंट कितनी जगह घूमता है? एक जगह डेबिट और एक जगह क्रेडिट। दूसरा चला जाएगा ये बैलेंस शीट में। बैलेंस शीट में सर बैलेंस शीट में तो दो साइड होता है, तो कहां दिखाएंगे बैलेंस शीट के? Asset side. Debit credit नहीं होता बैलेंस शीट में, आपने याद रखना है बैलेंस शीट के किस साइड? Asset side. समझ में आया? ये कौन सा था एडजस्टमेंट नंबर 2, प्रीपेड। अगर ट्रायल बैलेंस में हुआ तो एक एंट्री कहां जाएगा? सिर्फ एसेट्स में। लेकिन अगर एडजस्टमेंट में हुआ तो दो एंट्री कहां कहां? या तो आप ट्रेडिंग में से या P&L में से जो भी एक्सपेंस है उसमें से माइनस करिए, ठीक है ना, क्या करिए? माइनस, और दूसरी एंट्री कहां पहुंचा दीजिए आप?
बैलेंस शीट के एसेट्स, दोनों सेम ही अमाउंट से होना है ये, ठीक है ना। हम क्वेश्चन भी करेंगे, पहले हम कुछ एक एडजस्टमेंट कर लेते हैं, जैसे 3-4 एडजस्टमेंट जब कर लेंगे हम तो उसके बाद प्रैक्टिकल क्वेश्चन में कैसे अप्लाई करना है वो भी हम सीखेंगे, समझ रहे हो ना बात को। अब ऐसे ही एडजस्टमेंट नंबर आ जाते हैं 3 पे। थर्ड एडजस्टमेंट देखिए किस पे करेंगे हम, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस, इसका बहुत सारा नाम है, अनपेड भी बोलते हैं और ड्यू भी बोलते हैं, एरियर भी बोलते हैं और पेबल भी बोलते हैं, ठीक है ना। इन सब का मतलब है कि हमने खर्चा तो कर दिया है लेकिन उसका पेमेंट देना बाकी है या दे चुके हैं, बताइए। आउटस्टैंडिंग का मतलब देना बाकी है या दे चुके हैं? बाकी है। यानी इसका नेचर अगर मैं आपसे पूछूं कि बताओ आउटस्टैंडिंग रेंट क्या होता है, तो आप बोलेंगे सर लाइबिलिटी होता है, है ना। तो इस ये भी दो जगह गिवन हो सकता है आपको।
या फिर ट्रायल
तो देखो एक बार आपको मेरा ना हर किसी टीचर का कराने का अपना तरीका अलग होता है, तो मेरा एक बार स्टाइल समझ में आ जाएगा ना कि ये होता है और ये होता है, तो सब कुछ बड़ा स्मूथली समझ में आएगा। और ये मैं एक ही जगह सारा इसलिए लिखवा रहा हूँ कि जो भी 15-20 है एक जगह लिख लेंगे हम, तो उससे रिवाइज में क्या होगा, आसानी होगा, एक ही जगह मिल जाएगा मुझे, अच्छा ये होगा तो ऐसे करेंगे, ये होगा तो ऐसे करेंगे। बाकी आपको मैं ये बोलूँ कि भाई बिल्डिंग एसेट साइड में लिखो, तो ये सिखाने वाली कोई चीज़ नहीं है, वो हम पहले फॉर्मेट में सीख चुके हैं। मेन तो अब क्या सीख रहे हैं हम, एडजस्टमेंट, है ना। तो पॉसिबिलिटी है आपको गिवन कहाँ पे हो, ट्रायल बैलेंस में, और दूसरी पॉसिबिलिटी बनती है कहाँ गिवन हो, एडजस्टमेंट में। तो वेरी सिंपल सी बात है कि अगर ट्रायल बैलेंस में गिवन हुआ तो कितनी जगह एंट्री कर देंगे हम, बताइए। ट्रायल बैलेंस की कितनी जगह करेंगे, एक जगह करेंगे। और सर आउटस्टैंडिंग का नेचर लाइबिलिटी है तो ये चला जाएगा बैलेंस शीट के लाइबिलिटी साइड, लाइबिलिटी साइड। समझ में आई बात आपको? सर पहले दोनों तो एसेट साइड जा रहा था, हाँ भाई उनका नेचर भी तो देखिए आप, पहले दो का नेचर ही एसेट्स था और इसका नेचर क्या है, लाइबिलिटी, तो that's why ये कहां चला गया, लाइबिलिटी साइड। एडजस्टमेंट में अगेन हुआ तो कितनी जगह पहुंचेगा, दो जगह जाएगा ना एडजस्टमेंट में हुआ तो। एक आपका कहां जाएगा बताइए, एक चला जाएगा हमारा ऐड हो जाएगा ये ऐड इन एक्सपेंस, सर एक्सपेंस में ऐड होगा। एक्सपेंस तो दो जगह होता है, ट्रेडिंग में भी एक्सपेंस होता है और P&L में भी एक्सपेंस होता है। तो ये एक्सपेंस कहां पे हो सकता है? या तो हो सकता है ट्रेडिंग अकाउंट में या फिर हो सकता है प्रॉफिट एंड लॉस में। आप मुझे जवाब देना, अगर मैं बोलता हूं कि आउटस्टैंडिंग वेजेस है तो बताइए जल्दी जल्दी कहां ऐड करना चाहिए? आउटस्टैंडिंग वेजेस बताया मैंने, तो ये ट्रेडिंग में ऐड होगा या P&L में ऐड होगा? ये ट्रेडिंग में ऐड हो जाएगा, समझे बात। और यही मैं बोलता हूं आउटस्टैंडिंग सैलरी, तो कहां ऐड होगा? P&L में। समझ में आ रही है बात आपको? दूसरा ये चला जाएगा बैलेंस शीट में और बैलेंस शीट के लाइबिलिटी साइड में, लाइबिलिटी साइड में। तो आप मुझे बताइए, देखिए यहां पे आपने बताया था सर ये क्रेडिट हो रहा है तो ये एसेट्स जा रहा था तो डेबिट हो रहा था। आप यहां पे भी सोच के बताइए, अगर हम खर्चे में ऐड करेंगे तो ये क्या हो रहा है? डेबिट, और लाइबिलिटी में दिखाएंगे तो क्या हो रहा है? क्रेडिट। तो हमारा रूल बिल्कुल सही चल रहा है, इसका मतलब डेबिट और क्रेडिट। तो अभी हमने तीन एडजस्टमेंट देखा है, आपके सामने तीनों एडजस्टमेंट कर रखा है मैंने। बताइए पहला एडजस्टमेंट किसका था हमारा? Closing stock. Closing stock दो जगह हो सकता है, या हो सकता है ट्रायल बैलेंस में या एडजस्टमेंट में। ट्रायल बैलेंस में हुआ तो एसेट्स में दिखा देना है, बात खत्म। एडजस्टमेंट में हुआ तो दो जगह चला जाएगा, ट्रेडिंग के क्रेडिट साइड और प्रॉफिट एंड लॉस के सॉरी बैलेंस शीट के एसेट साइड। इसमें ध्यान देने वाली बात है कि दो वैल्यू हो सकते हैं, मार्केट वैल्यू और बुक वैल्यू। कौन सा वैल्यू आपने देखना है? जो लोअर होगा। अब बात करते हैं प्रीपेड की। प्रीपेड भी कहां हो सकता है हमारा? दो जगह हो सकता है, ट्रायल में भी हो सकता है और एडजस्टमेंट में भी। ट्रायल में अगर हुआ तो एक एंट्री करेंगे एसेट्स में, एडजस्टमेंट में हुआ तो लेस कर दो खर्चे में से, डिपेंड ऑन कि कहां है, ट्रेडिंग या P&L। और दूसरा बैलेंस शीट के एसेट्स में। अगर आउटस्टैंडिंग हुआ तो फिर दो जगह हो सकता है, कहां कहां बताओ? ट्रायल बैलेंस और एडजस्टमेंट। अगर ट्रायल बैलेंस की बात करें तो लाइबिलिटी साइड आ जाएगा और एडजस्टमेंट में बात करें तो एक तो ऐड हो जाएगा खर्चे में और दूसरा बैलेंस शीट के लाइबिलिटी साइड चला जाएगा। बताइए कोई दिक्कत है इसमें? अब आपने ये जो नोट करना है ना, बिल्कुल फ्रेश पेज पे नोट करना, साफ साफ सुंदर सुंदर राइटिंग में, एक तरीके से नोट बना रहे हैं हम, ठीक है। चैप्टर नंबर 20 है तो फटाफट एक बार नोट करिए, फिर इसके आगे का भी एडजस्टमेंट हम देखते हैं कि कितना कर पाएंगे, ठीक है ना। करिए नोट एक बार।
Chapter number 20।
Chapter number 20।
और ये मिस कर दिया।